हेलो एप्रिबन मैं हूँ मेखा और स्वागत है आपका मेरे कीचन में गर्मियों के मौसम में ठंडा ठंडा ड्रिंक या शेक सबको बहुत पसंद होता है और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ मैंगो मिल्क्षेक की रेसिपी जिर्फ पांच मिनट में आप बजार जैसा क्रीमी और ठिक मैंगो शेक बना सकते हैं बुचरिये बनाना शुरू करते हैं आम का चिलका निकालके इसको हम छोटे छोटे पीसिस में कट कर लेंगे ब्लेंडिंग जार में डालेंगे और इसमें हम तकरीबन 4 टेबल स्पून के करीब चीनी डालेंगे अगर आम बहुत ज़्यादा मीठा है तब आप चीनी की कौंटिटी कम कर सकते हैं इसमें हम एक कप के करीब ठंडा दूद डालेंगे और इसको हम अच्छे से मिक्सी में ब्लेंड कर लेंगे और ये हमारा mango shake बनके तयार है अगर आपको ये थोड़ा पतला चाहिए तब आप इसमें थोड़ा और दूद डाल सकते हैं और अब ग्लासिस में डालेंगे मैंने यहाँ पे ठंडा दूद लिया है और अगर आपको ये थोड़ा और जादा ठंडा चाहिए तब आप ग्लासिस में पहले थोड़ी से ice cube डाल दें बहुत जलदी बनके तयार हो जाता है और ये बहुत ही tasty लगता है इसको अब हम थोड़ा सा गार्णिश कर लेंगे थोड़े से हम बारी कटे हुए काजू डाल देंगे और थोड़े से इसमें कटे हुए बदाम डाल दें थोड़े से हम इसमें किश्मिश डालेंगे और थोड़े से हम इसमें बारी कटे हुए पिस्ता डाल देंगे आप चाहें तो इसमें नारेल का बुरादा भी डाल सकते हैं और ये हमारा थिक और क्रीमी मैंगो शेक बन के सियार है आप इस तरीके से मैंगो शेक बना के जरूर देखें मुझे उम्मीद है कि आपको ये बहुत पसंद आएगा और ट्राइ करने के बाद अगर आज की रेसिपी अच्छी लेगी है तो इसको लाइक और शेयर जरूर करें